आज हम साइन शॉर्ट डाटा टाइप पढ़ने वाले हैं। Signed short data types occupies two bytes of memory to store integer value. तो signed short data type two bytes of memory occupy करता है टू स्टोर इंटीजर वैल्यू। तो size of signed short data type कितने हैं? टू बाइट्स। टू बाइट्स मतलब क्या? सिक्सटीन बिट्स। तो मैं चलिए आपको ने क्या प्रूफ करके दिखाता हूँ कि साइन शॉर्ट डाटा टाइप ने क्या two bytes of memory occupy करता है to store integer value. Okay, और ये जो साइज है ना, ये सिस्टम टू सिस्टम वेरी करता है। तो चलिए मैं मेरे सिस्टम में कितने बाइट्स ऑफ मेमोरी ऑक्यूपाई करता है साइन शॉर्ट डाटा टाइप, ये देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे नहीं क्या विजुअल स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ और आपको प्रूव करके दिखाता हूँ। ओके, तो यहाँ पे हमने यानी क्या विजुअल स्टूडियो ओपन कर लिया है। तो मैं यहाँ पे एक्सप्लोरर पे क्लिक करूँगा, देन इस प्लस साइन पे, और मैं फाइल नेम ले लेता हूँ that is test dot C. Okay, and then save, और इस एक्सप्लोरर को क्लोज कर लेता हूँ। Hash include S T D I O dot H, then int main, then curly bracket open and close, और मैं यहाँ पे कर लेता हूँ प्रिंट फंक्शन, स्पेसिफायर यूज़ करते हैं that is percent D comma, और यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ क्या, साइज ऑफ ऑपरेटर। तो यहाँ पे साइज ऑफ ऑपरेटर यूज़ करते हैं। ओके, और यहाँ पे मैं प्रोवाइड कर लेने वाला हूँ हमारा जो जो डाटा टाइप है ना, कौन सा डाटा टाइप है, साइन शॉर्ट। ठीक है, तो इस तरह से, एंड देन यहाँ पे हम प्रोवाइड कर लेंगे that is a semicolon. Okay, तो देखिए हम जब नहीं क्या साइज ऑफ ऑपरेटर यूज़ करते हैं ना, मतलब जो डाटा टाइप है उसका नहीं क्या आ, कितने बाइट ऑफ मेमोरी ऑक्यूपाई करता है हमें प्रोवाइड करेगा। देखिए मैं इस प्रोग्राम को रन कर लेता हूँ, न्यू टर्मिनल, और यहाँ पे कंपाइल कर लेते हैं firstly G C C test dot C, program successfully compile हो गया। Then run it dot backslash A dot E X C. Okay, यहाँ पे देखिए कि साइन शॉर्ट डाटा टाइप ने क्या two bytes of memory occupy करता है। ओके, तो आपको प्रूफ मिल गया होगा कि साइन शॉर्ट डाटा टाइप ने क्या two bytes of memory occupy करता है हाँ to store integer value. Okay, then next देखिए इसकी मतलब मैक्सिमम कितनी वैल्यू ने क्या स्टोर करता है। तो देखिए मैक्सिमम वैल्यू स्टोर करता है three two seven six seven. Okay, और मिनिमम वैल्यू स्टोर करता है minus three two seven six eight. Okay, then value range क्या हो गई इसकी, minus three two seven six eight to three two seven six seven. Okay, example देखिए signed short x is equal to thirty, यहाँ पे हमने क्या वेरिएबल डिक्लेयर कर लिया और इनिशियलाइज कर लिया। यहाँ पे साइन शॉर्ट का है डाटा टाइप है, एक्स क्या है वेरिएबल, और ये थर्टीन क्या है डाटा और वैल्यू भी कह सकते हैं। जब हमने क्या इस तरह से वेरिएबल डिक्लेयर और इनिशियलाइज कर लेते हैं तो फर्स्टली क्या होता है मेमोरी, तो इस मेमोरी को कुछ नहीं मेमोरी एड्रेस होगा, दैट इज यहाँ पे कंसिडर कीजिए two zero four seven is memory address, और ये मेमोरी एड्रेस ऑलवेज क्या रहता है पॉजिटिव इंटीजर रहता है। ओके, देन जो ये हमारा ये जो वैल्यू है थर्टीन, ये कहाँ पे स्टोर होगा, इस मेमोरी में, तो यहाँ पे हमारा थर्टीन स्टोर होगा। ओके, और इस मेमोरी को हमने नाम क्या दिया है, दैट इज एक्स. ओके, तो ये हो गया हमारा मेमोरी, दैट इस मेमोरी का नाम क्या हो गया एक्स, और उसे हम क्या कहते हैं वेरिएबल। और ये मेमोरी की साइज क्या होंगे यहाँ पे टू बाइट्स, टू बाइट्स मतलब क्या सिक्सटीन बिट्स। और तो देखिए यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, देखिए सिक्सटीन बिट्स कर लिए, यहाँ ये फर्स्ट बिट, फर्स्ट वन बिट में नहीं क्या डाटा आइदर जीरो और वन स्टोर होगा ओके तो इस तरह से ये सेकंड बिट ये थर्ड और यहाँ तक हमारा सिक्सटीन बिट ओके और यहाँ पे देखिए वन टू एट बिट कितना होगा? दैट इज़ वन बाइट और nine to sixteen that is a second byte और ये सिक्सटीन क्या हो गया? लास्ट बिट और ये लास्ट बिट को क्या कहते हैं हम? मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट कहते हैं। और और यहाँ पे जो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है, वो एक्ट साइज़ क्या करता है? साइन बिट करके एक्ट करता है। साइन बिट मतलब क्या? सिक्सटीन बिट है। हाँ अगर उसमें नहीं वैल्यूज जीरो होंगी तो वो क्या कंसिडर किया जाएगा उस नंबर को? पॉजिटिव नंबर अगर वन होगा तो निगेटिव नंबर ओके हाँ ये जो हमारे वैल्यू है थर्टीन ये इसमें, इस मेमोरी में स्टोर होगा। तो ये नहीं क्या डेसिमल फॉर्म में स्टोर होगा क्या? नहीं, ये किसमें स्टोर होगा? बाइनरी फॉर्म में। तो हमें इस थर्टीन को किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा? बाइनरी में। तो बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करते हैं देखिए दोस्तों तो ये हमारा थर्टीन है। थर्टीन को बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए हमें थर्टीन को टू से डिवाइड करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे टू से डिवाइड करूँगा और यहाँ पे इस कॉलम में हमने क्या क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे और आर का मतलब यहाँ पे रिमाइंडर। अगर हम थर्टीन को टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और रिमाइंडर क्या आ जाएगा? वन। हाँ देन इस जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको नहीं हम फिर से नहीं क्या टू से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे टू से डिवाइड करेंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स और रिमाइंडर क्या आ गया? ज़ीरो। देन ये नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज़ थ्री और इसको हम फिर से नहीं टू से डिवाइड करेंगे। ओके तो टू वन ज़ा टू और यहाँ पे रिमाइंडर आ गया वन। ओके तो यहाँ पे हमारा नहीं क्या थर्टीन का बाइनरी क्या होगा दोस्तों? वन वन ज़ीरो वन। क्या होगा? वन वन ज़ीरो वन। हमारा जो ये बाइनरी है वो देखिए सिक्सटीन बिट मेमोरी में कैसे स्टोर होता है देखिए दोस्तों। हाँ ये जो one one zero one store हो गया लास्ट फोर बिट ओके और रिमेनिंग जो नहीं क्या ट्वेल्व बिट है वो क्या हो गया? जीरो होगा दोस्तों देखिए ओके तो इस तरह से जीरो होगा। और यहाँ पे सिक्सटीन बिट इसमें क्या होगा? जीरो क्योंकि हम यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू स्टोर कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या होगा? सिक्सटीन बिट में जीरो ओके आपको समझ में आ गया होगा कि हमारी जो वैल्यू हमने क्या इनिशियलाइज करते हैं वेरिएबल में किस तरह हमारे मेमोरी में स्टोर होता है। हाँ आपको ये बात नहीं समझ में आ गया आया होगा जो साइन शॉर्ट डाटा टाइप है मैक्सिमम वैल्यू कितना स्टोर कर सकता है? Three two seven six seven हाँ ओके तो ये कैसे होता है देखिए दोस्तों, अगर मैं आपको 16 बिट को यूज़ करके बताता हूँ तो थोड़ा डिफिकल्ट जाएगा, इसलिए नहीं कि मैं थ्री बिट्स मेमोरी पे वर्क करते हैं ओके तो यहाँ पे देखिए यह हो गया हमारा थ्री बिट्स मेमोरी ओके और ये थर्ड जो बिट है it's a most significant bit और ये कैसे एज अ वर्क करेगा साइन बिट करके जीरो रहा तो पॉजिटिव नंबर वन रहा तो निगेटिव नंबर। इस थ्री बिट में हम पॉसिबल डाटा क्या स्टोर कर सकते हैं दोस्तों? देखिए ट्रिपल जीरो मतलब क्या डेसिमल में जीरो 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 वन मतलब क्या decimal one zero one zero two और जीरो वन वन मतलब three okay zero okay zero zero ये क्या हो गया थर्ड बिट ओके और थर्ड बिट में यहाँ पे क्या है जीरो ये क्या इंडिकेट करेगा दैट इज साइन बिट हाँ जीरो मतलब क्या होगा पॉजिटिव नंबर ओके तो हमारे पास रिमेनिंग कौन से बिट रह गए ये टू बिट ओके ओके तो जीरो जीरो मतलब क्या हो गया डेसिमल फॉर्म में जीरो जीरो वन का वन वन जीरो का टू और वन वन का थ्री। तो हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं कि अगर हमारी नहीं क्या मेमोरी थ्री बिट की रहेगी तो मैक्सिमम वैल्यू हम क्या स्टोर कर सकते हैं थ्री ओके तो थ्री का बाइनरी क्या हो गया वन वन ओके इस तरह से भी नहीं क्या पॉसिबल वैल्यू स्टोर करके थ्री बिट में नहीं क्या हम मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। बट नहीं क्या यहाँ पे हम यूजिंग फार्मूला भी फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए फार्मूला क्या है, तो maximum value equal to two raise to power n minus one minus one okay और यहाँ पे एन क्या होता है दोस्तों, here n is the number of bits, तो हमारे पास नंबर ऑफ बिट्स कितने हैं थ्री ओके देन मैक्सिमम वैल्यू इक्वल टू क्या होता है? Two raise to power three minus one minus one okay तो क्या हो जाएगा? Two raise to power two minus one और two raise to power two means क्या? Four four minus one that is three तो मैक्सिमम वैल्यू क्या आ जाएगा दोस्तों? थ्री या? तो हमने क्या यूजिंग फार्मूला भी नहीं किया मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं ओके और क्या अगर हम इसमें निगेटिव वैल्यू स्टोर करते हैं तो देखिए क्या हो जाता है? One zero one that is minus one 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 zero that is minus two decimal form में one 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 that is minus three and one zero zero minus four. तो आपको लग रहा होगा कि सर यहाँ पे तो क्या ये तो ट्रिपल वन है तो ये माइनस थ्री कैसे हुआ, हाँ कि नहीं? तो ये जो लास्ट बिट है that is a third bit, ये क्या होता है यहाँ पे? हाँ क्या मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट और मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट कैसे एक्ट करता है? That is sign bit one मतलब क्या निगेटिव नंबर और ज़ीरो मतलब पॉजिटिव नंबर ओके तो ये तो हो गया। तो यहाँ हमारे पास नहीं क्या रह गए टू बिट हाँ ये टू बिट रह गए ओके तो ज़ीरो तक मतलब क्या हो गया? वन हाँ और यहाँ पे जो लास्ट बिट है हाँ that is sign bit one है इसलिए minus one one zero minus two one one minus three okay तो यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो करके ज़ीरो आना चाहिए था बट नहीं क्या ये थर्ड बिट इस इस केस में ये क्या एज एन क्या साइन बिट आल्सो नहीं क्या नंबर करके वर्क करेगा ओके तो देखिए तो ये वन लास्ट मतलब साइन बिट के, के वजह से यहाँ पे माइनस आ जाएगा और नहीं क्या वन ज़ीरो ज़ीरो क्या क्या आ जाता है हाँ फोर आ जाता है ओके तो इस तरह से नहीं क्या हम आ, मतलब मिनिमम वैल्यू ने क्या थ्री बिट में क्या स्टोर करते हैं दैट इज़ माइनस फोर तो देखिए यहाँ पे भी फार्मूला है मिनिमम वैल्यू फाइंड करने का। तो देखिए minimum value equal to minus two raise to power n minus one तो इस फार्मूले से हम फाइंड आउट करेंगे। तो here N क्या होता है? नंबर ऑफ़ बिट्स तो नंबर ऑफ़ बिट्स कितने हैं दोस्तों? थ्री बिट्स और यहाँ पे देखिए minimum value equal to minus two raise to power three minus one तो सो दैट ने क्या minus two raise to power two और यहाँ पे क्या आ जाएगा? Minimum value equal to minus four तो यहाँ पे देखिए हमने क्या minimum value minus four store कर सकते in case of three bits memory और ने क्या, और मैक्सिमम वैल्यू ने क्या थ्री स्टोर कर सकते हैं in case of three bits memory okay ये जो हमारा थ्री है हाँ मैक्सिमम वैल्यू इसकी ने क्या बाइनरी फॉर्म में क्या है? ज़ीरो वन वन ओके हाँ तो क्या अगर हम इसको इस, इस तरह से स्टोर करते हैं ज़ीरो इंडिकेट क्या करेगा? साइन बिट और नहीं किया वन वन मतलब क्या जब मैंने क्या हम पॉजिटिव मैक्सिमम वैल्यू स्टोर करते हैं तो क्या हाँ लास्ट बिट क्या इंडिकेट करेगा? Sign bit that is zero और रिमेनिंग क्या हो जाएगा? वन ओके तो देखिए आप in case of sign short data type क्या है कितना बिट का है? सिक्सटीन बिट का। तो सिक्सटीन बिट के इसमें देखते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने क्या कर लिया? Last bit that is sign bit ये क्या कर लिया? ज़ीरो यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू करके ओके और रिमेनिंग क्या कर लिया? यहाँ पे वन ओके तो देखिए अभी मैक्सिमम वैल्यू ने क्या three two seven six seven ये कैसे आया आपको प्रूव करता हूँ। तो देखिए हम यूजिंग फार्मूला फाइंड आउट करेंगे। तो फार्मूला तो मैक्सिमम वैल्यू इक्वल टू क्या है? Formula two raise to power n minus one minus one तो यहाँ पे क्या है? Here n equal to number of bits तो यहाँ पे नंबर ऑफ़ बिट्स कितने हैं दोस्तों? सिक्सटीन बिट ओके तो क्या होगा? Maximum value equal to two raise to power sixteen minus one minus one और यहाँ पे two raise to fifteen minus one हो जाएगा okay then two raise to power fifteen क्या होता है दोस्तों? Three two seven six eight okay और इसमें से माइनस वन और ने क्या मैक्सिमम वैल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा? Three two seven six seven तो इस तरह से हमारा मैक्सिमम वैल्यू हाँ कैसे three two seven six seven आया, ये आपको प्रूफ हो गया ओके तो चलिए आप मिनिमम वैल्यू कैसे करते देखते हैं।
तो मिनिमम वैल्यू तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वन आ गया रिमेनिंग बिट ज़ीरो हो गया। और मिनिमम वैल्यू का फार्मूला क्या है? Minus two raise to power n minus one और here N equal to क्या है? नंबर ऑफ़ बिट्स और minimum value equal to minus two raise to power sixteen minus one okay और नीचे क्या हो जाएगा? Minus two raise to power fifteen और यहाँ पे क्या हो जाएगा? Minimum value equal to minus three two seven six eight तो यहाँ पे हमें क्या मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू मिल गया है ओके तो रेंज क्या हो गई? हमारा जो signed short data type store कर सकता है minus three two seven six eight to three two seven six seven okay ऐसे भी कह सकते हैं और क्या कह सकते हैं? Minus two raise to power fifteen to two raise to power fifteen minus one ये भी कह सकते हैं ओके तो इसको सॉल्व करने के बाद यही मिलेगा ओके तो ये हो गया रेंज हो गया हमारे साइन शॉर्ट डाटा टाइप का ओके और इस इस डाटा टाइप को साइन शॉर्ट क्यों कहते हैं दोस्तों? क्योंकि नहीं क्या, ये नहीं क्या पॉजिटिव और निगेटिव बोथ नंबर्स क्या कर सकता है स्टोर कर सकता है, इसलिए नहीं क्या इसे, इसलिए नहीं क्या इसको साइन शॉर्ट कहते हैं हाँ। क्या example sign short x is equal to minus thirteen है कि नहीं? तो यहाँ पे जो हमारा नहीं क्या साइन शॉर्ट का हो गया डाटा टाइप हो गया एक्स क्या हो गया वेरिएबल हो गया, और यहाँ पे हमने नहीं क्या क्या कर रहे हैं निगेटिव वैल्यू स्टोर कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक नोट है देखो दोस्तों नोट क्या है positive number will be represented directly in the memory whereas negative number will be represented in two's complement form हाँ जब नहीं क्या हम पॉजिटिव नंबर स्टोर करते हैं in signed short data type तो नहीं क्या वो डायरेक्टली नहीं क्या मेमोरी में स्टोर होता है। बट अगर हम नहीं क्या निगेटिव नंबर नहीं क्या असाइन करते हैं तो क्या वो in the form of two's complement store होता है। देखिए दोस्तों थर्टीन का बाइनरी क्या हो गया? One one zero one okay अगर इसे सिक्सटीन बिट में स्टोर करते तो देखिए क्या होता है बाइनरी हाँ वन ज़ीरो वन वन और रिमेनिंग बिट क्या हो जाएगा? ज़ीरो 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 इसका वन कॉम्प्लीमेंट अगर हम फाइंड करते हैं, ठीक है तो क्या हो जाएगा? वन कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या? इन्वर्ट वन का ज़ीरो और ज़ीरो का वन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए वन कॉम्प्लीमेंट यहाँ पे वन है तो यहाँ पे वन का क्या हो जाएगा? ज़ीरो ज़ीरो का वन वन का ज़ीरो और वन का ज़ीरो और remaining one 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 okay. Two's complement कैसे फाइंड आउट करते हैं देखिए दोस्तों तो टूज कॉम्प्लीमेंट अगर हम फाइंड आउट करना है तो हम क्या कर सकते हैं? तो देखिए हमारी मेमोरी हो गई, तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा? ऐड करना पड़ेगा दैट इज़ क्या? वन। तो ज़ीरो प्लस वन क्या हो जाएगा यहाँ पे? हाँ वन हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे क्या हो गया? वन ओके देन क्या? जैसे कि वैसा वन ज़ीरो ज़ीरो और वन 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 और ये टूज कॉम्प्लीमेंट कहाँ पे स्टोर होगा? यहाँ पे ओके इस तरह से। तो हमारा जो निगेटिव वैल्यू है in the two's complement form में क्या हमारे मेमोरी में स्टोर होता है ओके फॉर्मेट स्पेसिफायर तो यहाँ पे format specifier for signed short data type क्या यूज करना पड़ता है? Percent H I. Format specifier tells the compiler which type of data printing okay अभी आपको ने क्या विजुअल स्टूडियो ओपन करके कुछ एग्जांपल ले लेता हूँ ओके तो चलिए, तो यहाँ पे हमारा विजुअल स्टूडियो ओपन हो गया है ओके तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, वेरिएबल डिक्लेयर कर लेता हूँ साइन शॉर्ट ओके और वेरिएबल नेम ले लेता हूँ दैट इज़ एक्स और यहाँ पे मैंने क्या स्टोर करता हूँ दैट इज़ थर्टी देन मैं सेमी कोलन कर लेता हूँ, देन मैं क्या कर लेता हूँ प्रिंटफ कर लेता हूँ दोस्तों, प्रिंटफ ओके और इस वेरिएबल को क्या क्या करना पड़ेगा? आ, मतलब हमें ये करना पड़ेगा कि प्रिंट करना पड़ेगा तो इसलिए हमें क्या यहाँ पे साइन शॉर्ट डाटा टाइप के लिए कौन सा फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज़ करना पड़ता है? परसेंट एच आई ओके और यहाँ पे हमें प्रोवाइड करना पड़ेगा that is comma and then we have to provide the variable name okay and then semicolon and then return statement return zero तो ये हो गया हमारा प्रोग्राम और देन मैं इसको सेव कर लेता हूँ देन टर्मिनल न्यू टर्मिनल और यहाँ पे नहीं क्या क्या कर लेते हैं G C C test dot C तो हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो गया सक्सेसफुली देन क्या क्या करना पड़ता है dot back slash A dot E X C okay तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमें आउटपुट क्या मिल गया दैट इज़ अ थर्टीन मतलब हमारा साइन शॉर्ट डाटा टाइप क्या थर्टीन पॉजिटिव वैल्यू स्टोर कर सकता है ओके देन देखिए मैं इसको नहीं निगेटिव करके दिखाता हूँ, मैं सेम प्रॉब्लम नहीं लेता, लेकिन निगेटिव ट्वेंटी को रन करते हैं न्यू टर्मिनल और यहाँ पे देखिए मैं फर्स्टली कंपाइल कर लेता हूँ G C C test dot C okay then इस प्रोग्राम को मैं रन कर लेता हूँ back dot back slash A dot E X C हम we can store a negative value okay हमारा signed short data type maximum value क्या स्टोर कर सकता है? हाँ three two seven six seven okay हाँ कि नहीं दोस्तों? और मैं इसको नहीं क्या कर लेता हूँ प्रोग्राम को सेव कर लेता हूँ। देखो मैं इस एक्स को प्रिंट भी कर लिया print F format specifier use किया साइन शॉर्ट का, और यहाँ पे एक्स और मैं देने के यहाँ पे न्यू टर्मिनल और मैं इस प्रोग्राम को कंपाइल कर लेता हूँ G C C test dot C okay and then ने क्या क्या कर लेते हैं प्रोग्राम को रन कर लेते हैं dot back slash A dot E X C तो यहाँ पे देखिए दोस्तों three two seven six seven करके हमें आउटपुट मिल गया okay signed short maximum value कितना स्टोर कर सकता है? Thirty two thousand seven hundred sixty seven अगर मैं ये चेंज करके नहीं क्या मैक्सिमम वैल्यू के ऊपर जाता हूँ that is a fifty thousand okay अगर ऐसा करते हैं तो देखिए क्या होता है दोस्तों। हाँ प्रोग्राम को सर्व कर लेता हूँ और देने के प्रोग्राम को रन करता हूँ। देखिए न्यू टर्मिनल फर्स्टली प्रोग्राम को कंपाइल कर लेते हैं G C C test dot C okay program successfully compile हो गया दोस्तों ओके नहीं? मैं इस प्रोग्राम को रन कर लेता हूँ dot back slash A dot E X C okay तो यहाँ पे हमें आउटपुट क्या मिला दोस्तों देखिए minus fifteen thousand five hundred thirty six. तो हमने तो वैल्यू क्या ली थी फिफ्टी थाउज़ेंड और हमें आउटपुट क्या मिल गया minus fifteen thousand five hundred thirty six. देखिए दोस्तों ऐसा हमें आउटपुट क्यों मिला वो आपको बताता हूँ ओके फर्स्टली नहीं क्या हमारे जो फिफ्टी थाउज़ेंड है इसका हम बाइनरी फाइंड आउट करते हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ दोस्तों, कैलकुलेटर। देन ये जो हमारा कैलकुलेटर ओपन हुआ है ओके यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे क्या प्रोग्रामर पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे मैं डेसिमल में सिलेक्ट करता हूँ। हमें क्या प्रोवाइड करना है, फिफ्टी थाउज़ेंड का बाइनरी फाइंड करना है। तो तो ये हमारा फिफ्टी थाउज़ेंड का बाइनरी हो गया दोस्तों। तो हमारा फिफ्टी थाउज़ेंड का बाइनरी क्या है दोस्तों, one one zero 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 one one zero one zero one zero zero okay ये नहीं कि हमारे मतलब मेमोरी में कैसा स्टोर होगा, देखिए दोस्तों ये बाइनरी फॉर्म की मेमोरी हो गई, तो क्या जीरो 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 और ये इस तरह से हो गया ओके ये जो हमारा सिक्सटीन बिट है, ये क्या सिक्सटीन बिट क्या होता है? हाँ मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट होता है और ये कैसे आज कैसे एक्ट करता है? साइन बिट करके एक्ट होता है, करता है और यहाँ पे वन रहा तो क्या? निगेटिव और निगेटिव वैल्यू हाँ कैसे स्टोर होता है? In the form of two's complement. तो इसका नहीं क्या फर्स्ट नहीं हम वंस कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे। ओके तो वंस कॉम्प्लीमेंट कैसा कैसा होता है? जस्ट इन्वर्टेड ज़ीरो का क्या हो जाएगा? वन ज़ीरो का वन ज़ीरो का वन ज़ीरो का वन और वन का ज़ीरो और इस तरह से हमारे क्या क्या हो जाएगा? वंस कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। ओके अभी देखिए दोस्तों, ये जो हमारा सिक्सटीन बिट है, ये नहीं क्या मैंने क्या वन का वन ही रखा, क्योंकि नहीं साइन बिट करके होता है तो वन मतलब क्या निगेटिव वैल्यू ओके तो हमने क्या ऐसे भी नहीं किया फिफ्टीन बिट तक की वैल्यू स्टोर कर सकते हैं हाँ in sign short data type okay तो यहाँ पे देखिए, अभी अगर हमें ने क्या टूज कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करना है तो देखिए टूज कॉम्प्लीमेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा, हमें क्या करना पड़ेगा हाँ प्लस वन करना पड़ेगा दोस्तों हाँ कि नहीं? प्लस वन करेंगे तो वन प्लस वन क्या हो जाएगा यहाँ पे? ज़ीरो हो जाएगा और कैरी क्या रह जाएगा? वन हो जाएगा। तो यहाँ पे वन प्लस वन ज़ीरो और कैरी रह जाएगा वन, ओके कैरी रह गया वन। फिर से क्या हो जाएगा? वन प्लस वन क्या हो जाएगा? ज़ीरो और कैरी रह जाएगा वन, ओके। फिर से one plus one zero and then carry one one plus one zero और कैरी वन और ज़ीरो का ज़ीरो प्लस वन वन और इन्हें क्या रिमेनिंग क्या हो जाएगा इस तरह से। तो ये हो गया हमारा दोस्तों फिफ्टीन थाउज़ेंड का टूज कॉम्प्लीमेंट, ओके। तो ये मेमोरी में स्टोर हुआ होगा, ओके। ये तो सिक्सटीन बिट है दोस्तों। सिक्सटीन बिट क्या इंडिकेट करता है कि मतलब साइन बिट इंडिकेट करता है और वन मतलब क्या होता है निगेटिव नंबर। तो हमारा नहीं क्या मतलब इंपॉर्टेंट क्या रह गया यहाँ से, ओके, ये यहाँ से यहाँ तक, ओके। ये जो डाटा है, हाँ, जो मेमोरी में स्टोर हुआ है, इसको नहीं क्या हम किसमें करेंगे, डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। तो मैं ये कॉपी कर लेता हूँ, ओके, और मैं कैलकुलेटर ओपन करता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे हमने कैलकुलेटर ओपन कर लिया, मैं बाइनरी सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं जो हमने कॉपी किया है वो पेस्ट कर लेता हूँ, ओके, कर लेता हूँ। देखिए zero zero one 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 zero zero one zero one one zero zero, okay. तो यहाँ पे देखिए दोस्तों डेसिमल में हमें क्या मिला, देखिए दोस्तों that is fifteen thousand five hundred thirty six. इसलिए नहीं क्या हमें आउटपुट क्या मिला, जो सिक्सटीन बिट में वन था उसकी वजह से यहाँ पे माइनस, और जो रिमेनिंग फिफ्टीन बिट्स में जो बाइनरी था उसको डेसिमल में कन्वर्ट करने के बाद क्या आता है fifteen thousand five hundred thirty six, okay. Sign short data type की मैक्सिमम वैल्यू क्या है three two seven six seven, हाँ। और तो यहाँ पे हमने क्या फिफ्टी थाउजेंड असाइन किया तो हमें क्या ओवरफ्लो कर कोई एरर ही नहीं आया, लेकिन आउटपुट आया ना निगेटिव में, ओके। अगर मैंने क्या इसमें क्या sixty five thousand five hundred sixty three assign करता हूँ और ये क्या है पॉजिटिव वैल्यू है। अगर इस प्रोग्राम को मैं रन सेव कर लेता हूँ और रन करता हूँ, देखिए तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ G C C test dot C. तो यहाँ पे देखिए अभी नहीं क्या हमें क्या आ गया, ओवरफ्लो करके क्या आ गया, एरर आ गया, ओके। ये ऐसा क्यों हुआ मैंने आपको नहीं क्या आने वाले video's में बताऊंगा, ओके। अभी हमने ने क्या पॉजिटिव वैल्यू तो हमने सभी देख लिया। अभी देखिए मैं निगेटिव वैल्यू के बारे में बताता हूँ। Sign short data type minimum value कितने असाइन कर सकता है दोस्तों, minus three two seven six eight, okay. देखिए मैं इसको इस असाइन कर लिया। इस प्रोग्राम को सेव कर लेता हूँ, control S, then terminal, new terminal, और इस प्रोग्राम को क्या कर लेता हूँ, G C C test dot C okay. तो प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल हो गया। देन मैं रन कर लेता हूँ dot back slash A dot E X C okay. तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमें आउटपुट मिल गया, that is a minus thirty two thousand seven hundred sixty eight okay. तो जो हमारी जो मिनिमम वैल्यू है हाँ साइन शॉर्ट की, that is minus three two seven six eight, और अगर इससे और नीचे जाए तो हमें क्या मिलता है देखिए दोस्तों, मैं सिक्स एट की जगह क्या कर लेता हूँ, नाइन कर लेता हूँ ओके। और कंट्रोल एस करके प्रोग्राम को सेव कर लेता हूँ। देन क्या देन क्या टर्मिनल ओपन कर लेते हैं, न्यू टर्मिनल। देखिए मैं इस प्रोग्राम को कंपाइल कर लेता हूँ, G C C test dot C okay. तो हमें अभी क्या आ गया दोस्तों, एरर आ गया, दैट इज ओवरफ्लो। तो हमें एरर आ जाता है दोस्तों। जो हमारी मिनिमम वैल्यू है साइन शॉर्ट की, अगर उसके भी नीचे की वैल्यू अगर हम स्टोर करते हैं हाँ तो हमें क्या एरर मिलेगा ओके दोस्तों। तो ये हो गया हमारा नहीं कि दोस्तों प्रिमिटिव डाटा टाइप में से sign short data type okay दोस्तों। हमने प्रिमिटिव डाटा टाइप पढ़ा था और प्रिमिटिव डाटा टाइप के फोर टाइप्स होते हैं, integer, character, decimal, void. Then integer data types are short, int and long. और इसमें से देखिए दोस्तों हमने कौन सा आज कंप्लीट किया, साइन शॉर्ट डाटा टाइप। हमने sign short data type complete कर लिया है। अभी हम पढ़ने वाले हैं unsigned short data type okay. Signed और अनसाइंड में डिफरेंस क्या है दोस्तों, signed means it can hold positive and negative number, और अनसाइंड मीन्स हाँ it can hold only positive number. तो चलिए अनसाइंड शॉर्ट देखते हैं। Unsigned short data types occupies two bytes of memory to store only positive number. तो unsigned short data type two bytes of memory occupy करता है to store only positive number. तो size of unsigned short data type is two bytes, two bytes means sixty bits. तो size of unsigned short data type है यानी क्या सिस्टम टू सिस्टम वेरी करता है दोस्तों। तो चलिए मैंने क्या मेरे सिस्टम में unsigned short data type two bytes का ये आपको प्रूव करके दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पे विजुअल स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ और आपको प्रूव करके देता हूँ ओके। तो यहाँ पे हमारा विजुअल स्टूडियो ओपन हो गया एडिटर, और यहाँ पे एक्सप्लोर पर क्लिक कीजिए, then click on plus sign, then provide the file name test dot C okay, then enter कीजिए और दे जो एक्सप्लोरर ओपन है उसे मिनिमाइज कर लीजिए और यहाँ पे कोड कीजिए, दैट इज़ क्या हैश इंक्लूड और यहाँ पे S T D I O dot H okay, int main okay, और ये हमारा हो गया फंक्शन दोस्तों। और मैं अभी क्या कर लेता हूँ, curly bracket open and close, then मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, प्रिंट एफ फंक्शन यूज़ कर लेता हूँ, प्रिंट एफ, और यहाँ पे मैं डबल कोट में स्पेसिफायर यूज़ करता हूँ, that is percent D, then comma, और यहाँ पे यूज़ करता हूँ साइज ऑफ ऑपरेटर। और ये साइज ऑफ ऑपरेटर हमें क्या प्रोवाइड करेगा दोस्तों, जो हमारा जो डाटा टाइप है उसकी साइज कितना हमारे सिस्टम में है वो हमें बताएगा। तो मैं यहाँ पे नहीं क्या हमारा डाटा टाइप कौन सा है, अनसाइंड शॉर्ट ओके, तो इस तरह से प्रोवाइड कर लिया। Then provide the semicolon, then return statement, return zero okay, then provide the semicolon. तो ये हो गया हमारा program. Then click on file, then select save, तो हमारा प्रोग्राम सेव हो गया। Then click on terminal, new terminal, और यहाँ पे प्रोग्राम को कंपाइल कर लेते हैं G C C test dot C. तो प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल हो गया।
Then program को रन करते हैं dot back slash eight dot E X C okay तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हाँ हमें आउटपुट क्या मिला? टू। तो हमारा अनसाइंड शॉर्ट डाटा टाइप हाँ कितने मेमोरी ऑक्यूपाई करता है? टू बाइट्स हाँ ओके तो टू बाइट्स मीन्स कितने? सिक्सटीन बिट्स ओके तो मैंने प्रूव कर दिया कि मेरे सिस्टम में unsigned short data type two bytes of memory occupy करता है। मैक्सिमम वैल्यू ने क्या अनसाइंड शॉर्ट डाटा टाइप कितना कितना होल्ड कर सकता है? That is six five five three five okay और मिनिमम वैल्यू ज़ीरो ओके तो वैल्यू रेंज क्या हो जाएँगी दोस्तों? Zero to six five five three five okay देखिए एग्जाम्पल देखते हैं अनसाइंड शॉर्ट एक्स हाँ तो इस तरह से अगर हमने वेरिएबल डिक्लेयर कर लिया तो क्या मेमोरी होगी? और इस मेमोरी को कुछ मेमोरी एड्रेस होगा। कंसिडर कीजिए two zero four seven is the memory address. ये मेमोरी एड्रेस ऑलवेज क्या रहता है? पॉजिटिव इंटीजर रहता है। तो देखिए दोस्तों, ये मेमोरी कितने बाइट की होंगी? Two byte. Two byte means कितने? सिक्सटीन बिट्स। तो यहाँ पे हमारे सवाल रह गए कि सर मैक्सिमम वैल्यू जो हमारा अनसाइंड शॉर्ट डाटा टाइप हाँ sixty five thousand five hundred thirty five hold कर सकता है, ओके, और मिनिमम वैल्यू ज़ीरो। तो ये कैसे आया? हाँ और हमारे size of unsigned short data type कितने? सिक्सटीन बिट। अगर मैं सिक्सटीन बिट पे आपको बताऊंगा तो थोड़ा डिफिकल्ट जाएगा, इसलिए नहीं क्या हमने क्या थोड़ा कम बिट्स लेंगे सो that नहीं क्या समझने में आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास थ्री बिट्स है, ओके। एक्चुअली हमारा unsigned short data type sixteen bits का होता है, लेकिन हम एग्जांपल के तौर पे थ्री बिट्स ले रहे हैं। तो यहाँ पे थ्री बिट्स हो गए। ये वन बिट है, इस वन बिट में क्या हम वैल्यू क्या स्टोर कर सकते हैं? जीरो और one, okay. Similarly other bit में जीरो और वन ही स्टोर कर सकते हैं। तो ये थ्री बिट्स में हम पॉसिबल बाइनरी वैल्यू क्या स्टोर कर सकते हैं दोस्तों? देखिए तो यहाँ पे मैंने बाइनरी और डेसिमल कर लिया। देखिए जीरो जीरो हम थ्री जीरो होल्ड कर सकते हैं। जीरो जीरो मीन्स क्या? Zero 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 one means क्या? वन डेसिमल में, मतलब zero one zero means decimal में क्या? Two, zero one one decimal में three, one zero zero four, one zero one five, one one zero six and one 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 seven. तो इस तरह से हम जब जब नहीं कि हमारा थ्री बिट्स नहीं क्या मेमोरी रहते हैं तो हमने क्या पॉसिबल वैल्यूज ये स्टोर कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे मिनिमम वैल्यू क्या स्टोर कर सकते हैं दोस्तों? जीरो, मतलब बाइनरी में क्या? ट्रिपल जीरो, और मैक्सिमम वैल्यू सेवन, तो बाइनरी में क्या? ट्रिपल वन, ओके। तो ये तो हमने क्या थ्री बिट्स पे पॉसिबल वैल्यू स्टोर करके हमने पता कर लिया कि मिनिमम वैल्यू जीरो और मैक्सिमम वैल्यू सेवन स्टोर कर सकते हैं। अगर हम ऐसे सिक्सटीन बिट में करेंगे तो हमें डिफिकल्ट जाएगा, तो इसलिए हम क्या करते हैं फार्मूला। तो, तो फार्मूला देखिए दोस्तों, फार्मूला क्या आता है? Maximum value equal to two raise to power n minus one, okay. और here N क्या होता है दोस्तों? Here n is number of bits, तो यहाँ पे बिट नंबर ऑफ बिट्स कितने हैं? थ्री, ओके। तो क्या होगा? Max value equal to two raise to power three minus one, और नहीं क्या two raise to power three minus one, okay. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा एट माइनस वन, और एट माइनस वन हो गया, तो एट माइनस वन मतलब क्या? Maximum value equal to seven. इस फॉर्मूले से हम फाइंड आउट कर सकते हैं मैक्सिमम वैल्यू, ओके। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमने ने क्या इस तरीके से फाइंड आउट किया था मैक्सिमम वैल्यू और फॉर्मूले से फाइंड आउट किया था वो सेम है, ओके। सेवन क्या नहीं क्या बाइनरी क्या दोस्तों? ट्रिपल वन, ओके। जब हमारे थ्री बिट मेमोरी होता है तो सभी बिट में क्या वन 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 रहता है। तो चलिए अभी हम क्या करते हैं, हमारा अनसाइंड शॉर्ट डाटा टाइप का साइज क्या है? Two bytes. Two bytes means कि सिक्सटीन बिट्स, तो इसके बारे में हम देखते हैं, ओके। तो ये हो गया हमारा सिक्सटीन बिट्स, ओके। तो ये वन, then ये सेकंड बिट, थर्ड बिट और ये इस तरह से हमारा सिक्सटीन बिट, ओके।
तो वन टू एट ये क्या हो गया दोस्तों? One byte then remaining nine to sixteen is another byte तो ये इस तरह से हमारा टू बाइट्स मेमोरी हो गया ओके ये जो हमारा सिक्सटीन बिट है, इसे हम क्या कहते हैं? मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट ओके जब हमने ने क्या साइन शॉर्ट डाटा पढ़ा था तो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट कैसे एक्ट कर रहा था? Sign bit sign bit means क्या? ज़ीरो मीन्स नहीं क्या positive and one means negative okay तो इस तरह से हमने पढ़ा था। बट नहीं in case of unsigned short data type ये मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट कोई एक्ट नहीं करता है ओके तो 16 बिट में हाईएस्ट वैल्यू क्या स्टोर हो सकती है? One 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 okay अगर हम बाय यूजिंग फार्मूला नहीं क्या फाइंड आउट करें maximum value of unsigned short data type तो देखिए max value equal to two raise to power n minus one okay here n क्या है? नंबर ऑफ़ बिट्स ओके और नंबर ऑफ़ बिट्स यहाँ पे कितने? सिक्सटीन बिट्स ओके तो max value equal to two raise to power sixteen minus one okay then two raise to power sixteen minus one then two raise to power sixteen क्या होता है दोस्तों? सिक्स फाइव फाइव थ्री सिक्स और रे माइनस वन और इसे max value equal to six five five three five okay तो आपको समझ में आ गया होगा कि maximum value of unsigned short data type क्या होता है? Six five five three five और मिनिमम वैल्यू क्या होता है? ज़ीरो इस तरह से हमें पता चल सकता है maximum and minimum value of unsigned short data type okay value range क्या हो गया दोस्तों? Zero to six five five three five और तरीके से लिख सकते हैं क्या? और zero to two raise to power sixteen minus one इस तरह से भी हमने क्या वैल्यू रेंज कर सकते हैं। Format specifier for unsigned short data type क्या होता है? Percent H U format specifier tells the compiler what type of data printing okay और तो चलिए मैं यहाँ पे विजुअल स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ और अनसाइंड शॉर्ट डाटा टाइप का एग्जांपल देखते हैं ओके तो दोस्तों यहाँ पे मैंने विजुअल स्टूडियो ओपन कर लिया है ओके मैं ये स्टेटमेंट इरेज कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं वेरिएबल डिक्लेयर कर लेता हूँ unsigned short okay x equal to कर लेता हूँ। सपोज़ मैं क्या one five six then semicolon और इस वेरिएबल को आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ। तो प्रिंट कैसे करते हैं दोस्तों? प्रिंट एफ़ ओके किस तरह का डाटा टाइप है? That is a unsigned short तो इसलिए हमें फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज़ क्या करना पड़ेगा? Percent H U okay then क्या हमें कॉमा यूज़ कीजिए then provide the variable name that is x then provide कीजिए सेमी कोलन ओके तो ये हो गया हमारा प्रोग्राम दोस्तों। सेव कर लीजिए कंट्रोल एस करके then click on terminal new terminal then program को कंपाइल कर लेते हैं G C C test dot C okay program successfully compile हो गया। और देन हमें क्या करना पड़ेगा? प्रोग्राम को रन करना पड़ेगा dot back slash a dot E X C okay तो प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो गया। तो यहाँ पे आउटपुट देखिए दोस्तों, हमें क्या हो गया? वन फाइव सिक्स ओके तो unsigned short data type maximum value क्या स्टोर कर सकता है दोस्तों? Six five five three five okay तो मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ, देखिए six five five three five okay तो फ़ाइल को सेव कर लीजिए दोस्तों। तो यहाँ पे save then click on terminal new terminal program को कंपाइल कीजिए G C C test dot C okay program successfully compile हो गया देन रन कीजिए dot a back slash a dot E X C तो देखिए हमें आउटपुट क्या मिल गया six five five three five okay अगर जो मैक्सिमम वैल्यू है उसके रेंज के बाहर जाएँगे तो हमें क्या होता है, देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो थर्टी फाइव है, मैं उसकी जगह क्या कर लेता हूँ थर्टी सिक्स मतलब क्या six five five three six program को सेव कर लेता हूँ control S then click on terminal new terminal then G C C test dot C okay maximum value के रेंज के बाहर जाए तो हमें एरर मिलता है दोस्तों ओके और मिनिमम वैल्यू हम क्या स्टोर कर सकते हैं? दैट इज़ ज़ीरो तो देखिए इस यहाँ पे जीरो कर लिया, प्रोग्राम को सेव कर लिया, then click on terminal, new terminal, then program को कंपाइल कर लिया, G C C test dot C, okay successfully compile हो गया। देन क्या कर लेते हैं, dot back slash A dot E X C, देखिए हमें आउटपुट क्या मिल गया, जीरो। ओके, तो मिनिमम वैल्यू क्या है अनसाइन शॉर्ट डाटा टाइप का, जीरो। ओके, देन अगर ये जो मिनिमम वैल्यू है उससे और कम जाए, मतलब निगेटिव में जाए, हमारा अनसाइन शॉर्ट डाटा टाइप क्या होता है देखते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ, माइनस थर्टीन कर लेता हूँ। ओके, तो अभी देखिए क्या होता है दोस्तों, देखिए हाँ, तो मैंने प्रोग्राम को सेव कर लिया कंट्रोल एस करके, then click on terminal, new terminal. देखिए मैं प्रोग्राम को कंपाइल कर लेता हूँ, G C C test dot C. Okay, तो कोई कोई एरर आया क्या दोस्तों? नहीं। जब हमने क्या निगेटिव वैल्यू असाइन किया है अनसाइन शॉर्ट डाटा टाइप में, हाँ, तो भी हमें एरर नहीं आया। तो चलिए इसको नहीं क्या रन कर लेते थे, dot back slash A dot E X C. Okay, तो यहाँ पे हमें आउटपुट क्या मिला है दोस्तों, देखिए six five five two three, हाँ पॉजिटिव हमें आउटपुट मिला है दोस्तों, है कि नहीं। तो ऐसा क्यों हुआ दोस्तों, इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। ओके, हमें जब निगेटिव वैल्यू असाइन किया है अनसाइन शॉर्ट डाटा टाइप में, हमें आउटपुट क्या मिला है, पॉजिटिव। ओके, तो देखिए ये कैसा होता है मैं आपको बताता हूँ। ओके, थर्टीन का बाइनरी क्या होता है दोस्तों, वन वन जीरो वन, हाँ कि नहीं। अगर इसे मैं सिक्सटीन बिट मेमोरी में स्टोर करें बाइनरी फॉर्मेट में तो क्या होगा, one zero one one remaining zero, हाँ कि नहीं। अगर बट ये जो थर्टीन है ये क्या है, निगेटिव नंबर है, और निगेटिव नंबर मेमोरी में कैसे स्टोर होता है, in the form of two's complement, मतलब लास्ट वीडियो में हमने बताया था, हाँ कि नहीं। तो एक हमें टूज कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट कैसे करते हैं, firstly we have to find the ones complement. तो वंस कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करते हैं। वंस कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या, जस्ट इन्वर्ट द नंबर, मतलब क्या, अगर वन रहा तो जीरो और जीरो रहा तो वन, तो यहाँ पे वन है तो यहाँ पे जीरो, जीरो का वन, वन का जीरो, वन का जीरो, और ये बाकी जीरो था तो इसलिए यहाँ पे one one one. Then two's complement कैसे फाइंड आउट करते हैं दोस्तों, तो देखिए ये हमारी मेमोरी हो गई, तो टूज कॉम्प्लीमेंट हम फाइंड आउट करते हैं कैसे, यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, प्लस वन, तो जीरो प्लस वन क्या हो जाएगा दोस्तों, वन, है कि नहीं, और ये वन जैसे कि वैसा, और जीरो जीरो जीरो, ओके, तो ये हमारा हो गया टूज कॉम्प्लीमेंट। जब हमने क्या unsigned short x is equal to minus thirteen क्या था, ये निगेटिव नंबर होने की वजह से मेमोरी में क्या स्टोर हुआ, in the form of two's complement, मतलब ये वैल्यू स्टोर है। ओके, ये जो वैल्यू है, ओके, इसका अगर हमने क्या डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो देखते क्या आता है। ओके, मैं एक कॉपी कर लेता हूँ, कैलकुलेटर ओपन करके ये जो बाइनरी है इसका नहीं क्या डेसिमल फॉर्म में क्या आता है आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे हमने नहीं क्या कैलकुलेटर ओपन कर लिया है, देन क्लिक ऑन यहाँ पे जो ट्रिपल ये है ना, इस पर क्लिक कीजिए, देन सिलेक्ट प्रोग्रामर, यहाँ पे जो बाइनरी है ना इसको सिलेक्ट कर लीजिए एंड जो हमने नहीं क्या कॉपी किया है वो यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए, यहाँ पे पेस्ट कर लिया। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमें आउटपुट क्या मिला, सिक्स फाइव फाइव टू थ्री। क्या जो हमें निगेटिव थर्टीन असाइन किया था वो टू कॉम्प्लीमेंट में मेमोरी में स्टोर हुआ, उसको अगर हमने क्या डेसिमल में कन्वर्ट करें तो क्या मिलता है, positive six five five two three. हाँ, इसका मतलब क्या दोस्तों, जब अनसाइन शॉर्ट डाटा टाइप, हाँ मैंने क्या निगेटिव वैल्यू स्टोर करते हैं तो मेमोरी में in the form of two's complement में स्टोर होता है, और उसका नहीं क्या हमें आउटपुट किस में मिलता है, डेसिमल में मिलता है जो टूज कॉम्प्लीमेंट में स्टोर हुआ है, इसलिए हमें आउटपुट क्या मिला, six five five two three. Okay.
तो अभी हमने ने क्या अनसाइन शॉर्ट डाटा टाइप भी कंप्लीट कर लिया। प्रिमिटिव डाटा टाइप है, उसका जो फर्स्ट टाइप है दैट इज इंटीजर, इंटीजर का जो टाइप है शॉर्ट, ये हमने कंप्लीट कर लिया है। ओके, तो यहाँ पे मैं फिर से बता देता हूँ, साइन मीन्स क्या, हाँ it can hold positive and negative numbers, and unsigned means क्या, it can hold only positive numbers. Okay, next video में हम पढ़ने वाले दैट इज अ इंटीजर का second type that is int, मतलब क्या, साइन इंट। ओके।